नमस्कार आप देख रहे हैं विरा 24 न्यूस मैं हूँ आपके साथ हीना नवर की ग्राम पंचाय चक्रामपुर के सेड़ गरगाओं में वन विभाग की करीब 150 वीगा जमीन है इस पर कबजा करने को लेकर गुर्जर और बगेल के समाज के लोगों में विवाज चल रहा है इस जमीन पर कुछ लोग खेती भी कर रहे हैं लाल सिंग बगेल और पंजाब सिंग गुर्जर के परिवार के लोगों ने सरकारी जमीन पर कबजा कर रहा है गुर्जर समाज का आरोप है कि बगेल समाज के लोगों ने पहले से ही जमीन पर कबजा कर रहा था अब यह जमीन पर कबजा करने के लिए बाहर से अपने रिस्तदारों को बुला रहे हैं उन्होंने लाल सिंग बगेल के परिवार को ऐसा करने से मना किया इस बात पर दोनों पच्छों में कहा सुनी हुई करीब आठ दिन पहले जब बगेल समुदाय के लोक सरकारी जमीन को टेक्टर से जोत रहते तबी वहां फॉरेस्ट के कर्मचारी आ गए और टेक्टर को जब्त करके ले गए एहरबान गुर्जर का कहना है कि इस पर उन लोगों को संदे हुआ कि हमने उसका टेक्टर पकड़वा दिया है दोनों पच्छों में इसी संदे के चलते सबता भर से तना तनी चली आ रही थी बुद्धवार को यह विवात खूनी संगर्स में बदल गया पंजाब सिंग गुर्जर ने बताया कि बुद्धवार को लाल सिंग पाल के भतीजे की बहू उस पर कच्रा फेक कर चली गई पंजाब सिंग के अनुसर वेह अपनी दुकान के बाहर ज़ाडू लगा रहा था जब उससे इसका विरोध किया तो बगेल समाज के लोग लाठिया लेकर आ गए जवाब में पंजाब सिंग के परीजन भी लाठिया लेकर वहाँ पहुँच गए दोनों पच्छों में लाठिया चलने लगी बुजुर्ग महिलाएं भी इस विवाद में पूत पड़ें इस मामले में दूसरे पच्छ के साहब सिंग बगेल का कहना है कि पूरा विवाद मवेशियों के चरने जाने के रास्ते को रोकने को लेकर हुआ था दूसरे पच्छ के लोगों ने उनका रास्ता बन कर दिया जब उसने जीतू गरजर से रास्ता शोड़ने के लिए कहा तो विवाद हो गया इसी के चलते सभी लोगों ने उन पर हमला कर दिया जीतू ने उसके ताउ लाल सिंग बगेल को गोली मार दी इलाज के लिए गोलीयर ले जाते समय रास्ते में ताउ की मौत हो गई पुलिस ने फिलहाल दर्जन भर लोगों पर हत्या के प्रयास मार पीट सहीद बलवा की धराओं में प्रकरन दर्श कर लिया है लाल सिंग ने मृतिपूर विद्धिये बयानों में जंडेल सिंग गुर्जल, एहरबान गुर्जल, सुरेन गुर्जन, रामनात गुर्जन, परवश सिंग गुर्जन, हरभनजन गुर्जन, नंदु गुर्जन, दिवान सिंग गुर्जन, राम लखन गुर्जन, सिफ चर पर चक्का जाम कर दिया, यह चक्का जाम देर राद तक जारी रहा, सिप्पूरी स्पी राजे सिंग चंदेल का कहना है कि विवास सामने आने पर गाउं में पुलिस बलतैनात किया है, पीडित पच्छ के बयान के आधार पर FIR है, आरोपियों की जल्द गिरफतारी होगी, मा आधार पर कारवाही की जाएगी,